फ्रेंड्स, मेरे पास एक इमेज है जिसे मैंने Hair Style change करके दिखाया है। इससे पहले वाली इमेज ये वाली है और Hair Style करने के बाद इमेज ये वाली है। तो ये किस तरह से करते हैं हम अपने एडोब Photoshop 7.0 में बहुत ही आसान तरीके के साथ आज की Video में यही सीखते हैं। तो चलिए Video शुरू करते हैं और सीखते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको फ़ोटो ओपन कर लेनी Photoshop में, जिस भी फ़ोटो में आपको Hair Style change करना है। मेरे पास एक ये फ़ोटो है तो इसी पे मैं आपको Hair Style change करके दिखाऊंगा। हमें अपना लेयर बॉक्स ओपन कर लेना है। आपका अगर लेयर बॉक्स ओपन नहीं है और आपको ओपन करना है तो यहाँ विंडो में जाके और यहाँ लेयर्स पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से ओपन हो जाएगा। और इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी तैयार करेंगे। यहाँ इसको पकड़ के इस पे लेके आएंगे प्ले के निशान पे। इस तरह से ये हमारी एक डुप्लीकेट कॉपी तैयार हो जाएगी। अब जो भी काम करेंगे हम इसी कॉपी पर करेंगे। अभी हमें सबसे पहले यहाँ से टूल बॉक्स में जाके और यहाँ ब्लर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम smudge tool को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ मोड में हम इसको नॉर्मल पे रखेंगे और यहाँ ऊपर स्ट्रेंथ में हम 50 या 51 2 के आसपास इतना ही रखेंगे। आप अपनी इमेज में एक बार यूज़ करके देख लेना, अगर ज़्यादा लगे तो कम भी कर सकते हैं और कम हो तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद ये जो दो अनचेक के निशान है इनको ऐसे ही रहने देंगे ब्लैंक। और हमें फ़ोटो को जूम करके और ब्रश को छोटा बड़ा अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से करेंगे इस तरह से, और ब्रश को हम इस तरह से लेके आएंगे इस smudge tool को। इसको हम इस तरह से राउंड में घुमाएंगे गोल तरह से, जिससे कि हेयर का स्टाइल चेंज हो सके। इस तरह से हम घुमाएंगे। और जैसे ये दूसरी साइड है, आपको किस तरह से डिज़ाइन करना है वो आप अपने हिसाब से करेंगे। मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे मुझे यहाँ से ये हेयर डिज़ाइन चाहिए तो मैं इसको यहाँ से इस तरफ इस तरह से घुमाऊंगा ब्रश को, इस तरह से ऊपर लेके जाऊंगा, जिससे कि ये हेयर डिज़ाइन इस तरफ से लगे। ब्रश को आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं इस तरह से आप। मैं एक बार आपको पहले इसको करके दिखा देता हूँ। आपको राउंड राउंड में इस तरह से घुमाना है गोल, या जैसे भी आप अपने Hair Style change करना चाहे जिस तरह से, उस तरह से आप अपने इसका smudge tool का यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जैसे हमारे ये बाल ज़्यादा बाहर निकले हुए हैं तो हम इनको अंदर की तरफ करेंगे। अब की बार हम यहाँ बैकग्राउंड पे smudge tool को क्लिक करके और इनको इस तरफ अंदर की तरफ करेंगे।
आपको इस तरफ माउस से दबा के और इस तरफ करते जाना है। Hair Style आप अपने हिसाब से भी अलग से कर सकते हैं। जैसे मैंने ये इसको बालों को थोड़ा अंदर की तरफ कर दिया है, जिससे कि ये परफेक्ट दिखाई दे। अब फ्रेंड्स, ब्रश को छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। जैसे मैं एक बार छोटा कर लेता हूँ और इस तरह से इनको थोड़ा ऊपर लेके जाएंगे। बालों का आकार इस तरह से ब्रश को छोटा करके आप इस तरह से दे सकते हैं। smudge tool से इनको इस तरह से वापस करेंगे। जो अगर ऊपर ये निशान दिखाई दे तो इनको हम मिक्स कर देंगे इस तरह से। जैसे साइड के ये है हेयर, इनको हम smudge tool से नीचे की तरफ करेंगे इस तरह से, जिससे कि ये हमारे दूसरे वाले हेयर ऊपर की तरफ नजर आए उठे हुए। अब फ्रेंड्स, हेयर होने के बाद हमें इसमें एक इफ़ेक्ट लगाना है हेयर में। जैसे आजकल के लड़के जो करते हैं, हमें क्या करना है, ब्रश को छोटा करके और यहाँ स्किन से कलर उठाना है, माउस को दबा के और एक बार इस तरफ लेके जाना है और फिर से एक बार इस तरफ लेके जाना है। हमें कलर पर क्लिक करके, कलर पे क्लिक करके और इस तरफ लेते जाना है, जिससे कि ये इसमें Hair Style अलग से नज़र आए। तो हमें ये इस तरह से कर देना है। और अगर आप दूसरा कोई कट लगाना चाहे तो आप इस तरह से लगा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लगाता हूँ एक, आप इस तरह से भी कट लगा सकते हैं। आप इस तरह से बाहर के बालों को बाहर की तरफ से अंदर लेके आएंगे। आप इस तरह से भी इनको अच्छे से सेट कर सकते हैं और ब्रश को छोटा बड़ा करके इस तरह से हेयर का भी डिज़ाइन आप अलग से बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको लगे जैसे इसमें ये अलग से निशान दिखाई दे रहे हैं तो इनको हम मिक्स करने के लिए ब्रश का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ से ब्रश लेंगे, यहाँ से ब्रश लेने के बाद यहाँ से हम सॉफ्ट ब्रश रखेंगे, ओपेसिटी को हम कम रखेंगे और फ्लो को भी हम कम रखेंगे और कलर उठाएंगे। यहाँ से ऑल्ट दबा के माउस से क्लिक करेंगे और इसको हम थोड़ा इस तरह से मिक्स कर देंगे, जिससे कि ये अलग से दिखाई ना दे।
तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं हमारी इमेज में Hair Style चेंज हो चुका है। तो इस तरह से आप अपने अडोब Photoshop 7.0 में बहुत ही आसान तरीके के साथ किसी भी इमेज में Hair Style चेंज कर सकते हैं। जैसे ये हमारा अभी का Hair Style है, इससे पहले वाली इमेज में ये वाला Hair Style है। तो आप इस तरह से कोई भी Hair Style बना सकते हैं अपने हिसाब से, अपनी इमेज के अनुसार। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.